हमने जो अपनी वीडियो में देहियाला नुस्का बताया है उससे हमारे बहुत सारे भाई वेनों को जो नाबी कौडी नापनलो की समस्या थी वो दिनों में ठीक हो गई है लेकिन कुछ ऐसे भी कमेंट है जो बाई वेन जे बता रहे हैं कि उन्होंने जो देहिया नुस्का है पंदरा दिन ज्यूस कर लिया है दस दिन ज्यूस कर लिया है लेकिन उनकी जो नाबी की समस्या है बो ठीक नहीं हो रही दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आपकी जो नाभी की समस्या है वो 10 दिन 15 दिन देहिया नुस्का और बाकी चीजे लेने से वी आपकी क्यों नहीं ठीक हो रही क्योंकि दोस्तों क्या होता है जे हर एक सरीर का अलग-अलग हिसाब कताब है हम जे नहीं कह सकते कि अगर मुझे 5 दिन में फर्क पड़ा है तो आपको भी 5 दिन में फर्क पड़ेगा हो सकता है आपको एक महीने में फर्क पड़े हो सकता है आपको 2 महीने में फर्क पड़े दोस्तों सबसे यो याद रखने वाली बात है वो जे है कि आप अपने पेट में गर्मी ना पढ़ने दे, गैस ना बढ़ने दे और जे सारी चीज़ तब ही हो सकती है अगर आप अपने खाने का ध्यान रखोगे और मैंने ऐसा भी नोडस किया है जब मैं केई भाहिवेनों से पूछता हूँ कि आप जो देही अला नुस्का है वो कैसे बनाते हो तो बहुत सारी भाहिवेन नुस्का बनाते भी गलत हैं और उसे लेते भी गलत ताइम पर हैं तो दोस्तों जब भी वीडियो देखते हो तो बहुत ही ध्यान से वीडियो देखा करो जो देहियला नुस्का है वो सुबा खाना खाने के बाद लेना है मैं आपको यही सगेस्ट करता हूँ कि खाना खाने के बाद लो कई बाहिवन कहते हैं कि हम सुबा खाली पेट ले सकते ह हाँ अगर आप खाना चाहते हो तो आप ले सकते हो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और जिनको शूगर की समस्या होती है तो वो शक्कर वाला पानी ना पी है और दोनों चीजे लेना शुरू करें देखो दोस्तों यह जो बबारी है बहुती हमय समय से हमारी चलती आई है किसी किसी को 5 साल हो गये है चार साल हो गये हैं दस पंदरा जाने के कारण इसे थोड़ा ठीक होने में टॉर्प में टाइम लगेगा और जब gas बने गी वो gas पास ना होने के वज़ए से आपके पेट में जो gas भरी रहेगी तब आपको यह फिलोगा कि हमारी जो नसे है बहुत ज़ादा कस गही हैं हमारी नाबी हिल गही है तो दोस्तो ज्यादा से ज्यादा अगर आप जितना पानी पी सकते हो तो पीओ और एक जेलसीन आती है, मैंने आपको बहुत सारी वीडियोस में बताई है कि जेलसीन आती है, बहुत अच्छी है, इससे क्या होगा, अगर आप एक-To mineral nine उसे पीलोगे, जजिससरों अक इसे पार आप एक शब्षिन आती है, इससे खाने के बताए है, इससे क्या होगा, कि जो हमारे जो खाना है वो बहुत ये अच्छे तरीके से और असानी से पच जाएगा और दूसरा गैस नहीं बनेगी ठीक है देखो ये बात अपने दमाग में रखो आज एक दो कमेंट आये थे जिनों ने हमारे भाईवे नों बताया कि हमें फर्क नहीं पड़ा तो भाई ऐसा नहीं है कि देन्या उसका असर नहीं कर रहा असर करेगा थोड़ा इसे टाइम दो इस बुमारी को और कई भाईयों का खेती का काम होता है तो उनको थोड़ी दिक्कत आती है क्योंकि उन्हें सुबा सुबा के वर खाली पेट भी खेतों में जाना पड़ता है कही कही चलानी पड़त कि जैसी बमारी है वैसे प्रहेज करने ही पड़ेंगे दिखो मालो अगर आपने एक जंप लगाया और जंप लगाने से आपकी नाभी हिल गई तो आप जंप क्यों लगाओगे जैम करने से अगर हमारी नाभी कोडी की समस्या आती है पेट में गर्मी पड़ती है क्योंकि अगर हम जैम जाते हैं तब हमें बहुत सारी ऐसी फैट वाली चीज़े लेने पड़ती है वेप रोटिन लेने पड़ते हैं और वो केई वार हमारा सरीर जेल नहीं पाता उस पचा नहीं पाता जिसकी वज़ए से गर्मी पड़ जाती है तब हम जैम क्यों करेंगे तो दोस पास जिरूर बैठा करो उनसे पूशा करो कैसी कौन सी चीजे हैं जो हमारे पेट में से गर्मी बाहर निकाल दें उनको ज्यादा पता होता है तो दोस्तों अमीद करता हूं कि आपको सारी बास समझ में आ गई होगी आप जे जो देही अला नुसका है जे कॉंटीनियू करो दोस्तों मैं इसलिए वीडियो डालता रहता हूं जिनकी नाभी ठीक हो गई है कि आपको जकीन आजाए कि हमारी नाभी भी बिल्कु ठीक हो जाएगी ठीक है